OnePlus 12 एक बहुत ही अमेजिंग स्मार्टफोन है और अगर आपको लगता है कि उसका जो Pricing है वो हायर साइड में है तो आप ये जो OnePlus 12R है इसके लिए जा सकते हैं। इसका जो Pricing है ये है forty thousand thirty nine triple nine और ये जो स्मार्टफोन है वैसे तो ट्रिम डाउन वेरिएंट है OnePlus 12 का, लेकिन काफ़ी अच्छा है इस प्राइस में। चलिए सबसे पहले इसकी unboxing करते हैं और फिर चेक करते हैं कि इसका Performance कैसा है। वैसे ये और OnePlus 12 दोनों ही Slider Button के साथ में आते हैं, देखते रहिए। तो ये है OnePlus 12R और इसकी unboxing कर लेते हैं। ये जो वेरिएंट मुझे मिला हुआ है ये है Cool Blue Color वेरिएंट और ये देखिए ऐसा दिखता है। वैसे इसके ऊपर बहुत सारे धब्बे लगते हैं और इसका जो डिज़ाइन है ख़ास करके ये जो ग्लास टाइप फिनिशिंग है ये मुझे इतना कुछ खास पसंद नहीं आया। इनफैक्ट इसके ऊपर एक Case लगाएंगे तो बेहतर होगा, बट जो हैंड फील है काफ़ी अच्छी है। चलिए चेक करते हैं बॉक्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। हैंडसेट को तो मैंने पहले से ही खोल दिया है टेस्टिंग के लिए, लेकिन आपको आइडिया मिल जाएगा कि अगर आप ये हैंडसेट खरीदते हैं तो बॉक्स में क्या-क्या मिलने वाला है। तो ये है thank you card, quick start guide, ये है safety guide, membership card, actual card है रेड केबल क्लब का, ये है नेवर सेटल के कुछ स्टिकर्स। ये आजकल बहुत सारे ब्रांड्स ने ये देना शुरू कर दिया है, फ़ोन होल सील स्टिकर। ये बेसिकली जब आप ये जो फ़ोन्स हैं कर्व डिस्प्ले वाले, इसके ऊपर अगर आप स्क्रीन गार्ड लगाते हैं तो उसके लिए ये काफ़ी काम में आ सकता है। ये है Sim Tray इजेक्टर पिन और ये बढ़िया सा सिलिकॉन Case दिया हुआ है। इनफैक्ट अगर आप ये हैंडसेट ख़रीदते हैं तो बेहतर होगा कि आप इसे लगा दें, क्योंकि इससे जो लुक है काफ़ी अच्छा हो जाता है और ग्रिप भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है, प्लस धब्बे इस पर नहीं पड़ने वाले हैं। तो यहाँ पर डुअल सिम आप यूज़ कर पाएंगे, नैनो सिम्स 5G Support के साथ में आता है। ये जो हैंडसेट है 12R और जो OnePlus 12 है, दोनों में अलग-अलग टाइप के प्रोसेसर्स यूज़ किया गया है। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ये देखिए इसमें Snapdragon 8 Gen 2 processor use किया गया है और जो 12 है उस पर Snapdragon 8 Gen 3 processor use किया गया है। तो इसका जो Pricing है डेफिनेटली कम हो जाता है कंपैरेटिवली और कुछ specs में भी थोड़ा सा अंतर है। अब देखिए इस हैंडसेट को भी मैंने यूज़ किया हुआ है, लेकिन मुझे खास करके जो OnePlus 12 है वो काफ़ी बढ़िया लगा इसके कंपैरिजन में। बट इसका जो यस यस जो Performance है वो डेफिनेटली OnePlus 12 का बेहतर है, क्योंकि उस पर लेटेस्ट प्रोसेसर यूज़ किया गया है। लेकिन अगर आपका बजट कम है तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। इसका जो Pricing है बहुत ही अच्छा है, हैंड फील अच्छा है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा इसके ऊपर अगर आप Case यूज़ करेंगे तो आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। इसका जो वेट है ये है 207 grams. In fact OnePlus 12 जो है उसका वेट भी काफ़ी ज़्यादा है। ये Amoled Pro Xdr Display है, L T P O 4.0, touch response 1000 hertz का है और ये 120 Hz Refresh Rate support के साथ में आता है। 6.78 Inches का साइज़ है, 2780 by 1264 Pixels resolution, 10 bit colour depth support के साथ में आता है और ये H D R ten plus support भी करता है।
वैसे इस पर Corning Gorilla Glass Victus two protection use किया गया है। तो इसमें सिक्सटीन जी बी रैम है plus four G B virtual RAM add हो जाता है। वैसे जो रैम है ये L P double D R five X RAM है लेटेस्ट, और U F S four point zero storage है। यहाँ पर two fifty six G B storage space दिया हुआ है। तो जो स्पेक्स है एकदम लेटेस्ट कैटेगरी का है। Haptic Motor है, हैप्टिक फीडबैक बहुत ही बढ़िया है, जैसे कि होना चाहिए। ये एंड्रॉयड 14 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स. मैंने इस पर Antutu Benchmark रन किया था, ये स्कोर मुझे मिला हुआ है 11 लैक्स के आसपास, काफ़ी अच्छा है। जो OnePlus 12 है वो ज़्यादा पावरफुल है compare to OnePlus 12R, but pricing के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। इसका जो Pricing है ये है thirty nine triple nine, five thousand five hundred M H की बैटरी है और 100 watt Supervooc charging support के साथ में आता है। देखिए इस पर आप गेमिंग डेफिनेटली कर पाएंगे। आपको बेसिकली जो Antutu स्कोर है अगर 4 लाख के आसपास मिलता है या उससे ज़्यादा मिलता है तो ये जो Games हैं या किसी भी हाई एंड Games को आप जो स्मार्टफोन है उस पर खेल पाएंगे। तो जो गेम है इस पर काफ़ी बढ़िया चल रहा है, काफ़ी स्मूथली चल रहा है। तो ये है कैमरे का interface, wide angle plus maximum ये ट्वेंटी एक्स तक जूम इन कर सकता है। वीडियो में आप maximum four K at sixty F P S में वीडियोज़ शूट कर पाएंगे। Portrait Mode है, बैकग्राउंड को ब्लर करता है। यहाँ पर आपको बहुत सारे फ़िल्टर के ऑप्शंस मिलते हैं, ये देखिए, और मोर में आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो ये कुछ सैम्पल्स है जो कि मैंने इस स्मार्टफोन के साथ में शूट किया हुआ है। ये है पोर्ट्रेट शॉट, मैंने रूम लाइट में शूट किया हुआ है, काफ़ी अच्छा आ गया है। ये है मेरा सेल्फी शॉट, ये थोड़ा सा ट्रिकी सिचुएशन में मैंने शूट किया हुआ है जहाँ पर जो बैकलाइट है काफ़ी ज़्यादा था, अच्छा आ गया है, not bad. यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा काम किया है, not bad. ये है पोर्ट्रेट शॉट, यहाँ पर थोड़ा सा जो लाइटिंग कंडीशन है ये भी थोड़ा सा ट्रिकी टाइप का है, लेकिन अच्छा काम किया है इसने। कलर रिप्रोडक्शन, स्किन टोन्स काफ़ी अच्छा है और जो एज डिटेक्शन है ये भी काफ़ी अच्छा है। ये मैंने आउटडोर शूट किया हुआ है। और ये है लॉन्ग शॉट्स, यहाँ पर मैंने कुछ फिल्टर्स यूज़ किया है, लुक एंड फील चेंज करता है। ये है मेरा पोर्ट्रेट शॉट और ये है नाइट शॉट, काफ़ी अच्छा है। ये मैंने वन एक्स में शूट किया हुआ है, ये मैंने वाइड एंगल में शूट किया हुआ है और ये है जूम ऑप्शन, जो मैक्सिमम जूम ऑप्शन अवेलेबल है उसमें, अच्छा है, not bad. तो इसकी जो कैमरा क्वालिटी है ये एक्सीलेंट कैटेगरी की है। ऑफकोर्स अगर आपने OnePlus 12 यूज़ किया होगा तो उसके बाद में आपको ये जो स्मार्टफोन है ये इतना पसंद आने वाला नहीं है, लेकिन OnePlus ने ये दो वेरिएंट्स लॉन्च किए हैं और इनमें जो Pricing डिफरेंस है ये काफ़ी ज़्यादा है। इसका जो फील है, हैंड फील वैसा ही है जैसे कि आपको OnePlus के स्मार्टफोन्स पर मिलता है और जो कैमरा क्वालिटी है ये भी काफ़ी अच्छी है इस प्राइस में। बट डेफिनेटली अगर हम इसे OnePlus 12R को OnePlus 12 के साथ में कंपैरिजन करें तो मैं कहूँगा कि OnePlus 12 का जो कैमरा क्वालिटी है वो कंपैरेटिवली बेहतर है इसके कंपैरिजन में। बैटरी लाइफ आपको इस पर थोड़ी सी बेहतर मिलने वाली है OnePlus 12 के कंपैरिजन में और दोनों ही स्मार्टफोन्स जो है ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आते हैं। तो ये है OnePlus 12R। अगर आप ये ख़रीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसका Pricing है थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन। देखते रहिए।